दर्शक बिन नमस्कार, मैं हूं आचार्य रामकृष्ण शास्त्री और आपका प्रिय YouTube channel Astrologer Expert में आपका स्वागत है। आज हम पुनः आपसे कुछ विचार विचार विमर्श करने जा रहे हैं। जैसा मुझे कई दिन से मैसेज प्राप्त हो रहा है कि हमें आने वाले जून,जुलाई, अगस्त और सितंबर में पुत्र प्राप्ति के लिए कब प्लानिंग करना चाहिए, किन राशि वालों को पुत्र प्राप्ति का योग इन महीनों में विशेष तरीके से संलग्न है। तो आज हम बात करेंगे पुत्र प्राप्ति के लिए अगर कोई बच्चे का भविष्य अच्छा हो, सुंदर हो, सुशील हो, भविष्य में सभी कामनाएं सहज तरीके से पूर्ण हो, अगर ये चाहते हैं तो वो दाम्पत्य इस समय जून,जुलाई और अगस्त में संतान प्राप्ति के लिए प्लानिंग कर लेना चाहिए। राशि के ऊपर अगर हम बात करते हैं, राशि के ऊपर बात करने के लिए दरअसल आपके कुंडली के अंदर सूर्य की अवस्था जितना बेहतर अवस्था में विद्यमान होगा अथवा सूर्य जितने अच्छे अंश पर विद्यमान होगा उतने आपको संतान सुशील, सुंदर एवं भाग्यवान होने का पूर्ण योग रहेगा। इसलिए आप निश्चिंत होकर जून,जुलाई और अगस्त में आप संतान की प्लानिंग करेंगे। हस्बैंड अथवा वाइफ की राशि कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो, जो भी संतान उत्पन्न होगा उस बच्चे का जन्म अप्रैल, मई अथवा जून के फर्स्ट वीक तक होगा। अगर अगस्त तक भी जाकर आप प्लानिंग करेंगे तो इस समय सूर्य की जो प्रभाव है कुंडली के अंदर अत्यधिक प्रबल रूप में विद्यमान होगा। इसलिए आपको संतान की अगर आप लोगों को प्लानिंग करना है तो जून,जुलाई, अगस्त के महीना आपके लिए अति उत्तम माह है, क्योंकि इस समय सूर्य के सानिध्य और सूर्य की जो प्रकाश दृष्टि होगा इस समय सभी राशि के लिए उत्तम होगा, क्योंकि इस समय सूर्य की जो किरण है, सूर्य की प्रभाव है, वो अत्यधिक प्रबल है, क्योंकि सूर्य ग्रहों का राजा माना जाता है। इसलिए जिनके कुंडली के अंदर ग्रहों के राजा प्रबल अथवा उच्च अवस्था में विद्यमान होगा उनकी संतान के सुख एवं संतान प्राप्ति की कामना सिद्ध करने के लिए अन्य अन्य लाभ आपको प्राप्त होगा। इसलिए अप्रैल, मई और जून में अगर संतान उत्पन्न हो जाता है तो उसके कुंडली के अंदर सूर्य की जो प्रभाव होगा बहुत अच्छा होगा। इस समय प्लानिंग करने से सूर्य का अच्छा प्रभाव होने से बच्चा जो भी कामना रखते हैं, विशेषकर पुत्र प्राप्ति कामना रखकर आगे बढ़ने वाले के सबसे अच्छा रिजल्ट मिलेगा। दूसरा, जब बच्चा होगा तो सूर्य की प्रबल किरण में होने से बच्चे का जो भाग्य होगा और उसके जो विचार अथवा जो बुद्धि होगा तीक्ष्ण होगा, जिससे आपको इन फ्यूचर संतान के परम सुख आपको प्राप्त होगा। इसलिए इन महीने भी आप लोगों सभी को सहज तरीके से प्लानिंग करना है। वीडियो कैसा लगा आप कमेंट्स करेंगे और वीडियो अच्छा लगा तो मित्र पर शेयर करेंगे। किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए आपको double eight double nine double zero double seven और फाइव जीरो में जीरो में आप निश्चिंत होकर आप फ़ोन कर सकते हैं।
जो हमारा परामर्श शुल्क होगा वो आपको वीडियो के लाइन पे भी दिख रहा होगा, डिस्क्रिप्शन पे आपको मेंशन कर दिया जाएगा, तो वो आप पे करके आप सहज तरीके से हमारे से आप संपर्क कर सकते हैं। हरिओम।